Hello friends, welcome to HP Study Hub. आज दिनांक है 28 जनवरी, तो चलिए डिस्कस करते हैं 28 जनवरी के करंट अफेयर और Static Gk के टॉप 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले किसी भी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। बट बिफोर we go, अगर आप हिमाचल प्रदेश के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो Pariksha App लेके आया है आप सभी के लिए एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी, जहां पे आप HP JOA IT, HP constable, HP GK और HP TET की टेस्ट सीरीज को परचेज करके अपने नॉलेज को इंप्रूव कर सकते हो, एनहांस कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स आप इन सभी एग्जाम के लिए एक सीरियसली वाला अटेम्प्ट देना चाहते हो तो आप इस टेस्ट सीरीज को जरूर परचेज करें और यहाँ पर आपको एक्चुअल प्राइस पे करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप हमारा कूपन कोड STUDYHUB50 को इस्तेमाल करें और आपको मिलेगा फ्लैट 50% का ऑफ। Pariksha App को डाउनलोड करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इसके साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and don't forget to press the bell icon button. तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को। क्वेश्चन नंबर 1, जिसमें आपसे पूछा गया है the Reserve Bank of India यानी कि RBI propose a four tier regulatory framework for which types of financial institutions. तो फ्रेंड्स हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने प्रपोज किया है अपना फोर टायर रेगुलेटरी फ्रेमवर्क कौन से फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के लिए। आपके given option A payment banks, option B NBFCs, option C small finance banks या फिर ऑप्शन डी फॉरेन बैंक्स। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी एनबीएफसी। तो हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिलीज किया है अपना एक डिस्कशन पेपर, जहां पे उन्होंने बात की है regulatory framework for the non banking financial companies के लिए। फ्रेंड्स इस पेपर के अनुसार जो रेगुलेटरी एंड सुपरविजनरी फ्रेमवर्क होगा एनबीएफसी को, वो होगा फोर लेयर स्ट्रक्चर के ऊपर। जो फोर लेयर स्ट्रक्चर है उसको डिवाइड किया गया है बेस लेयर में, मिडिल लेयर में, अपर लेयर में और पॉसिबल टॉप लेयर में। ये चार लेयर होंगी, इसके अंदर अब एनबीएफसी के रेगुलेटरी एंड सुपरविजन की जाएगी। और इसके साथ ही रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिकमेंडेड किया है कि एनबीएफसी कंपनीज को मोर पावर दी जाएगी ताकि वो अपने कैपिटल एंड रिस्क मैनेजमेंट को अच्छी तरह से कंट्रोल कर सकें। अब प्रेजेंट में बात करूँ रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर की, तो वो हैं Shaktikanta Das. Next question, question number 2, जिसमें आपसे पूछा गया है Toshali national craft Mela which was making news recently was organised in which state और यूटी। तो फ्रेंड्स तोशाली नेशनल क्राफ्ट मेला हाल ही में न्यूज़ में था, तो ये कौन सी स्टेट में ऑर्गेनाइज किया जाता है? आपके ऑप्शन ए उड़ीसा, बिहार, उत्तराखंड या फिर ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश। तो इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 2 का, तोशाली नेशनल क्राफ्ट मेला ऑर्गेनाइज किया गया था ऑप्शन ए उड़ीसा द्वारा। तोशाली एक आपका एक नेशनल क्राफ्ट मेला है फ्रेंड्स, एनुअली ऑर्गेनाइज किया जाता है बाय the Orissa state. और इस बार इसका जो इनोग्रेट किया गया वो किया गया उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर जिनका नाम है नवीन पटनायक द्वारा। और इस मेले में आप ऐसा का अक्रॉस की स्टेट से काफ़ी अमाउंट, काफ़ी मात्रा में यहाँ पे आपके, अ, आर्टिशन आते हैं और वो अपना शोकेस करते हैं product in the handloom and handicraft fair में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आपका मेला है जहाँ पे ऑल ओवर दी स्टेट से आर्टिशन आते हैं और अपना वो शोकेस करते हैं जो भी उन्होंने प्रोडक्ट लाया होता है, जो कि आपका बना होता है हैंडलूम्स और हैंडीक्राफ्ट के जरिए। बात करूँ और इस, इस, इस मेले के अंदर फ्रेंड्स आपके अवार्ड दिए जाते हैं स्टेट हैंडीक्राफ्ट अवार्ड्स और स्टेट कलाकृति अवार्ड, ये दोनों अवार्ड जो हैं इस मेले में दिए जाते हैं। तो इसको जो ऑर्गेनाइज करता है इस तोशाली नेशनल क्राफ्ट मेले को, वो है आपकी Orissa state. The next question, question number third, जिसमें आपसे पूछा गया है road transport ministry signed MOU यानी कि memorandum of understanding with which institution for research and development. अगर option A IIT Roorkee, NIT Warangal, central institute of road transport या फिर आईआईटी चेन्नई। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्ड में आपसे पूछा गया है कि रोड ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री ने हाल ही में कौन से इंस्टीट्यूशन के साथ आपका एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसका नाम है एमओयू। आगे ऑप्शन है ए बी सी डी। तो इस गिवन ऑप्शन में से जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए आईआईटी रुड़की। तो हाल ही में the union ministry of road transport and highway और इसके साथ the Indian institution of Indian institute of technology यानी कि रुड़की ने साइन किया है एक memorandum of understanding to continue the most professional chair focusing on research and development. और इसमें फ्रेंड्स मेन फोकस किया गया है कि किस तरह टीचिंग एंड ट्रेनिंग को डेवलप किया जा सके in the field of highway infrastructure. और इसकी जो मेन एम रहेगी इस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के बाद वो रहेगी to develop indigenous technology to lower cost of construction and reduce construction period of transport project. तो फ्रेंड्स इसका जो मेन फोकस रहेगा कि वो किस तरह जो है इंडिजीनियस टेक्नोलॉजी को विकसित किया जा सके और काफ़ी लो कॉस्ट के ऊपर जो भी कंस्ट्रक्शन इंडिया के अंदर चली है उसको लो कॉस्ट में कंप्लीट किया जा सके और साथ ही में जो कंस्ट्रक्शन का पीरियड है उसको भी रिड्यूस किया जा सके। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन की है between the transport ministry and आपकी आईआईटी रुड़की ने। अगर बात करूँ प्रेजेंट में union minister of road and transport की तो वो है Nitin Gadkari ji. Next question, question number 4, the land allotment policy 2021-30 which was making news recently was released by which state? Question number 4 में आपसे पूछा गया है एक लैंड अलॉटमेंट पॉलिसी लाई है जिसका नाम है 2000 लैंड अलॉटमेंट पॉलिसी 2020, 21 और 30। तो ये कौन सी स्टेट ने हाल ही में ये पॉलिसी आपकी बनाई है? आपके ऑप्शन है कर्नाटका, केरला, जम्मू कश्मीर या फिर गुजरात। तो इसका राइट आंसर होगा जम्मू एंड कश्मीर। रिसेंटली आप देख सकते हैं यहाँ पे the Jammu Kashmir administration approved the adoption of a new policy named land allotment policy 2021-30। आप इस पॉलिसी का नाम याद रखें, आपके पेपर में पूछी जा सकती है। और फ्रेंड्स इस पॉलिसी के अंदर जो मेन एम है इस पॉलिसी की वो है to lay down a framework to regulate zoning of industrial area. Industrial area के लिए जो जोन बनाए जाएँगे उसको किस तरह से उसकी फ्रेमवर्क और रेगुलेट उसको किया जाएगा। और इसके साथ ही यहाँ पे फ्रेंड्स जितने भी इंस्टीट्यूशंस और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन खुलेंगे या फिर हेल्थ इंस्टीट्यूशन खुलेंगे, उनकी भी यहाँ पे, उनको भी वहाँ पे, उनकी भी लैंड अलॉटमेंट की यहाँ पे इस पॉलिसी के अंदर बात की गई है। और इस पॉलिसी का जो मेन एम है वो है कि प्रमोट किस तरह किया जा सके fair industrial growth in the union territory. तो किस तरह जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के अंदर प्रमोट किया जा सके फेयर इंडस्ट्रियल ग्रोथ को, उसके लिए आपकी पॉलिसी लाई गई है। आप इस पॉलिसी का नाम याद रखें जो है आपकी लैंड अलॉटमेंट पॉलिसी 2021-30। प्रेजेंट में बात करूं यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर की जम्मू एंड कश्मीर की, वो है Manoj Sinha. The next question, question number 5. Okeria Joshi is an ant species recently discovered in which state? Friends, Oceria या Okeria Joshi is an ant species recently discover की गई है कि कौन सी स्टेट के अंदर? आपके ऑप्शन है तेलंगाना, केरला, आंध्र प्रदेश या फिर कर्नाटका। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, केरला। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपके लिए। तो यहाँ पे बोला गया है कि एक ओकेरिया जोशी नाम की एक आंट है, ये कौन से स्टेट के अंदर मिली है? तो ये मिली आपकी केरला के अंदर और ये मिली आपकी फाउंड की गई है Periyar tiger reserve of Kerala में। तो पेरियार टाइगर रिजर्व के पास मिली है आपकी ओकेरिया जोशी। और इसके साथ ही एक, एक और आपकी स्पीसीज मिली थी जिसका नाम था ओकेरिया डी कैमरा। ठीक है, हम इन दोनों का याद रखें, ओकेरिया डी कैमरा और ओकेरिया जोशी। और ओकेरिया जोशी इसका नाम इसलिए दिया गया क्योंकि ये आपकी होनर की गई है प्रोफेसर अमिताभ जोशी को, जो कि आपके एक डिस्टिंग्विश्ड एवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट, बायोलॉजिस्ट थे from the Jawaharlal Nehru centre of advance scientific research. तो इस इंस्टीट्यूट के आपके एक ये साइंटिस्ट, आपके एक बायोलॉजिस्ट थे, इनके ही आपके जीव वैज्ञानिक थे, इनके ही नाम पे आपका इस आंट का नाम रखा गया है जिसका नाम है Oceria Joshi. Next question, question number 6, what is the rank of India in the global climate risk index 2021? Again काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपके ऑप्शन है 14, 7, 26 या फिर 9। तो बात करूँ ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स की, तो इसके अनुसार जो इंडिया का रैंक है 2021 में वो है ऑप्शन बी 7। और इस रिपोर्ट को जो पब्लिश करता है वो करता है the Bonn based environmental think tank जिसका नाम है जर्मन वॉच। तो जर्मन वॉच द्वारा ये रिलीज की जाती है global climate risk index. Friends ये दी जाती है क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड कौन सी कंट्री कितनी इफेक्टेड है। तो इंडिया जो है टॉप 10 मोस्ट इफेक्टेड कंट्रीज में आता है बाय दी क्लाइमेट चेंज। और इंडिया की जो रैंक है इस बार, ये फ्रेंड्स आपका जो डाटा दिए गए 2019 के बेसिस के ऊपर दिया गया है, तो उसके अनुसार इंडिया का जो रैंक है वो 7th है। Next question, question number 7, the international custom days is celebrated on which date? आपका क्वेश्चन है 25 जनवरी, 26 जनवरी, 24 जनवरी या फिर 23 जनवरी। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी, 26 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है as a international custom day. Important रहती है उस दिन की थीम। तो इस बार की जो थीम थी 2021 की आईसीडी की, वो थी the custom bolstering recovery renewal and resilience. ठीक है, आप इसे याद रखें। जो 2021 की थीम थी वो थी custom bolstering recovery renewal and resilience. ठीक है फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये थीम आपके लिए, आपके आने वाले एग्जाम में पूछी जा सकती है। The next question, question number 8, which state has launch the scheme Pankh Abhiyan for girls empowerment? तो कौन सी स्टेट ने हाल ही में पंख नामक एक स्कीम शुरू की है गर्ल एम्पावरमेंट के लिए? आपको क्वेश्चन है हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश। तो इसका right answer option C Madhya Pradesh. तो हाल ही में मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर जिनका नाम है शिवराज सिंह चौहान ने अनाउंस की है एक न्यू स्कीम पंख अभियान, और ये आपकी अनाउंसमेंट की है 24 जनवरी को, क्योंकि उस दिन ओकेजन होता है the national girl child day. उस दिन सेलिब्रेट किया जाता है 24 जनवरी as a national girl child day. तो नेशनल गर्ल चाइल्ड डे के ऊपर अनाउंसमेंट की है शिवराज सिंह चौहान ने कि वो लॉन्च करेंगे पंख स्कीम, और ये स्कीम जो है लॉन्च की जाएगी अंडर दी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम के तहत, जहाँ पे बात की गई है for the empowerment and growth of the girl child. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है, आप इसे याद रखिए, हाल ही में लॉन्च की है मध्य प्रदेश सरकार ने। The next question, question number 9, when is the international day of education observe across the global? Question number 9 में आपसे पूछा गया है कि इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन कब ऑब्जर्व किया जाता है? 25 जनवरी, 24 जनवरी, 26 जनवरी या फिर ऑप्शन डी 23 जनवरी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन, ऑप्शन बी 24 जनवरी। तो हर साल 24 जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है as a international day of education. और जो थीम थी इस डे की वो थी फ्रेंड्स आपकी, उसे याद रखें आप, recover and revitalise education for the COVID nineteen generation. Recover and revitalise education for the COVID nineteen generation. Friends आपको बता दूं ये जो 24 जनवरी सेलिब्रेट करना स्टार्ट किया गया है as a international day of education, ये किया गया है 2018 में, ठीक है। और 2021 में बात करूँ तो ये इसका थर्ड एडिशन है, ठीक है, आप इसे याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। 2018 में इसकी अनाउंसमेंट की गई और 2019 में इसको फ्रेंड फर्स्ट टाइम आपका सेलिब्रेट किया गया। 2019 में इसका फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया गया, 2020 में सेकंड टाइम और 2021 में जो है इसका थर्ड एडिशन है, ठीक है फ्रेंड्स। 2018 में इसका रेजोल्यूशन पास किया गया था और उसके बाद 2019 में इसको सेलिब्रेट करना स्टार्ट किया गया। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट, आप इसे याद रखें, ठीक friends. The next question, question number 10 और आज के last question, the satellite ride share mission Transporter 1 was launched by the organisation, which organisation recently to launch record breaking 143 satellite into space in a single mission? तो इस हाल ही में एक सैटेलाइट जिसका नाम है ट्रांसपोर्टर 1, ये लॉन्च कौन से ऑर्गेनाइजेशन द्वारा किया गया इसका लॉन्च, और उसने जो है ब्रेक किया है 143 सैटेलाइट छोड़ के एक सिंगल मिशन में रिकॉर्ड को। क्वेश्चन स्पेस एक्स, इसरो, नासा या फिर ब्लू ओरिजिन। तो इसका राइट आंसर होगा option A, SpaceX is the right answer. अब देखते हैं SpaceX successfully launch its ambitious ride share mission जिसका नाम था transport 1 on 24 January 2021 carrying 143 small satellite. और इसके साथ ही इन्होंने अपना एक हिस्ट्री और एक नया रिकॉर्ड रिकॉर्ड कर दिया है, क्योंकि इन्होंने स्पेस एक्स ने ब्रोक किया है इसरो के रिकॉर्ड को, जहां पर फरवरी 2017 में इसरो ने लॉन्च किए थे एक साथ 104 सैटेलाइट इन ए सिंगल मिशन।
जिसका जो आपके लॉन्च किए गए थे पीएसएलवी रॉकेट के जरिए। तो हाल ही में स्पेस एक्स ने भी 143 सैटेलाइट छोड़ के इसरो के इस रिकॉर्ड को तोड़ दिया है और एक सिंगल मिशन में 143 सैटेलाइट ले जाना का जो कारनामा है वो कर दिया स्पेस एक्स ने। और जिस स्पेस एक्स ने इसको छोड़ने के लिए जिस रॉकेट को यूज किया है उसका नाम है फाल्कन 9, आप इसे भी याद रखें। फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में हमने डिस्कस कर लिया है टॉप 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे।